इगले स्पॉंज केक बनाने के लिए हाफ कफ मैदा लेना है हाफ टीस्पून बेकिंग वाउडर, हाफ टीस्पून सोडा इसके बाद में बन टेबल स्पून बटर, बन टेबल स्पून ओईल हाफ कफ हम लोग इसमें मिल्क मेड लेंगे half teaspoon vanilla extract लेना है नीबू डाल देंगे इसमें हम लोग half teaspoon जितना और सारी चीज़ों को काफी अच्छे से mix करना है then इसमें हम लोग 90 ml जितना milk डालेंगे और इसको काफी अच्छे से मुझे mix करना है इस तरह से mix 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 ये batter proper consistency में यहाँ पर होना चाहिए पूरा दूर जो है हम लोगों ने इसमें मिला लिया और बहुत अच्छे से flowing consistency वाला हमारा batter यहाँ पर बन गया है अब इसको हम लोग baking pot में डाल देंगे मैंने यहाँ पर rectangle pot लिया है greasing करके आब इसको हम लोग baking के लिए रख देंगे 180 degree पर preheat किये वे अवन में at least 30 to 35 मिनिट के लिए देर आफटर हम लोग चेक करेंगे तुद्पिक के साथ यह काफी clean है और यह बहुत है delicious and yummy eggless simple recipe यहाँ पर ready है यह हम लोगों ने यहाँ पर sponge cake ready कर लिया और अब आप देखोगे कि यह कितना fluffy and spongy है बहुत है tasty यहाँ पर यह केक बन गया है हमारा अब इसको हम लोग कट करेंगे और इसका sponge देखेंगे perfect eggless cake recipe यहाँ पर बन कर ready है तांक यू जिनेश cooking classes follow me